नमस्कार आप देखने उत्राखंड तक और मैं हूँ आपके साथ सरीत अतिवारी उत्राखंड राज्य बनने के बाद से लगातार उत्राखंड की जनतार जमीन को भू माफियाओं से बचाने के लिए भू कानून की मांग करती आई है जैसे हिमाचल ने एक सक्त भू कानून बना कर प्रदेश की जमीन को भू माफियाओं के चंगुल से बचाया और अब पुशकर सिंग धामी के मुख्य मंत्री बनने के बाद एक उचसरी कमेटी यहाँ पर बनाए गई उन्होंने और यह कमेटी बनाने के बाद अब कमेटी लगातार इस पर अध्यन कर रही है कि जो हिमाचल का भू कानून है वो कैसा है उसकी तर्श पर यह कानून अब लाया जा सकता है साथि जलादी कारियों से रिपोर्ट भी मंगा रही है कि अब तक कितने बाहरी लोगों ने जमीन खरीदी कितने पर उद्योग चले कितने पर नहीं चले वगएरा वगएरा साथि समीधी हिमाचल के भू कानून का अध्यन लगातार कर रही है अगर उत्रा खंड के अंदर हिमाचल की तर्श पर अगर भू कानून आता है तो हमें ये जानना जरूरी है कि हिमाचल का भू कानून क्या है दरसल साल 1972 में हिमाचल में एक विश्यस कानून बनाए गया और ऐसा इसलिए किया गया ताकि दूसरे राजियों के अमीर लोग और अमीर उद्योपती लोग प्रदेश में जमीने ना खरी सकें क्योंकि 1970 के दर्शक में हिमाचल की जनता आर्थिक तोर पर उतिनी मजबूत नहीं हुआ करती थी लोगों को डर था कि लोग अपनी जमीने यहाँ पर बेज देंगे और हिमाचली जो लोग हैं वो भूमी ही नो जाएंगे गैर कृषकों को जमीन बेचने पर रोक लगा दी गई साथी ऐसे किसी भी व्यक्ति को जमीन ट्रांसफर नहीं की जा सकती है जो कृषक नहीं यानि किसान नहीं है फिर 2007 में दूमल सरकार आती है और होने इसी धारा यानि 118 में संशोधन किया और प्रावधान ये किया कि बाहरी राजिक्या व्यक्ति जो हिमाचल में कम से कम 15 साल रहा हो वो जमीन खरी सकता है लेकिन इसका खासा वरोध होने लगा तो बाद में इस कॉंग्रेस सरकार ने शर्त को बढ़ा का 30 साल तक कर दिया था भूस उधार कानून की धार 118 में ये भी प्रावधान किया गया है कि गैर करशक हिमाचल में जमीन नहीं खरी सकते क्योंकि गैर हिमाचलियों को राज में करशक का दर्जा नहीं दिया गया है हिमाचल का किसान अपनी जमीन किसी दूसरी गैर कृष्टक व्यक्ति को बेच या लीस पर नहीं दे सकता है सिर्फ हिमाचल का किसान ही वहाँ जमीन को खरीज सकता है और अगर कोई निवेशक हिमाचल आएंगे तो यहां के लोगों के लिए अलग से प्रविजन इस धारा में बनाए गया है मैं 2019 में ततकालीन मुख्यमंत्री ने यानि की जैराम ठाकों ने धारा 118 में प्रावधान किया और यह जो प्रक्रिया इसको ओनलाइन कर दिया ताकि जो निजी जमीन बाहरी लोग खरीदना चाहते हैं या नीज पर लेना चाहते हैं तो इस धारा की करीब करीब जो तमाम अपचारिक ताहों ने पूरी करने होती थी जो की काफी जटिल हुआ करती थी लेकिन अब ओनलाइन होने से जो फाइल होती में एक टेबल से दूसरी टेबल पर नहीं घूमनी पड़ेंगी तो फिलाल इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही बाकी ख़बरों के लिए आप देखते रहें उत्राखन तक नमस्कार कर दो